अस्सलामुअलैकुम my dear students, my dear doctors, कैसे हैं आप? आपका NMDCAT आपके ऊपर प्रेशर बना के रखा हुआ होगा उसने। आपका NMDCAT सफ़र है आपके डॉक्टर बनने की तरफ, पहला कदम है जो आपने उठा लिया है, अब उस कदम को लेके चलना है। वो कहते हैं ना, पहला कदम उठाना ही सबसे मुश्किल होता है। उसके बाद जब आप एक मंजिल की तरफ चल पड़ते हैं, एक रास्ते पे चल पड़ते हैं, आपके पास एक डायरेक्शन होती है, तो कभी ना कभी, कहीं ना कहीं, किसी ना किसी तरीके से आप पहुंच जाते हैं कहाँ पर, अपनी मकसूद मंजिल तक। इस मंजिल को आसान बनाने के लिए, इस मंजिल को एक सीधी डायरेक्शन में लेके जाने के लिए मैं हाफिज़ हमज़ा आपके साथ हूँ यहाँ Daakhlah Institute of Entry Test से। शुरू करते हैं आपका वो सब्जेक्ट जो आपके NMDCAT में तो बिल्कुल नया है, लेकिन आपके NMDCAT में सिर्फ इसलिए डाला गया है, ये मेरा कहना है कि क्या इसलिए डाला गया है कि आपको, मेरे फ्यूचर डॉक्टर्स को ये सब्जेक्ट रिलैक्स कर दे। रिलैक्स किस तरह करता है? ये वाहिद सब्जेक्ट है जिसमें आपकी फेवरेट चीज़ नहीं है। कौन सी है आपकी फेवरेट चीज़? आपकी और हम सब की फेवरेट चीज़, एक्चुअली हम सब पाकिस्तानियों की फेवरेट चीज़, वो फेवरेट चीज़ जो हमने दो साल प्रैक्टिस की अपनी FSc में, FSc से पीछे भी की, लेकिन मैं उसका जिक्र इसलिए नहीं कर रहा कि हम डॉक्टर बनने के लिए हमें सिर्फ FSc रिक्वायर्ड है और हमें सिर्फ NMDCAT रिक्वायर्ड है। हम सिर्फ इन्हीं दो चीज़ों का तज़किरा करेंगे। तो आपकी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो यहाँ पे नहीं है, ये वो वाहिद सब्जेक्ट है। और वो इम्पोर्टेंट चीज़ कौन सी आप समझ गए होंगे, रट्टा। ये हमारी फेवरेट चीज़ किस सब्जेक्ट में नहीं है? LOGICAL REASONING. क्या वजह रट्टा नहीं है इसमें? इसकी दो वजूहात हैं। नंबर एक, इसमें आपका कोई गिवन सिलेबस बिल्कुल भी नहीं है। आपका ऐसे समझें जैसे आप ऐसे की तैयारी करते थे, आपके पास कोई टॉपिक नहीं होता था, कहीं से भी ऐसे आ सकता था। बिल्कुल इसी तरह ये सवाल कहीं से भी आ सकते हैं, लेकिन इनकी बेसिक्स हमने सीखनी है। ऐसे कि आपने बेसिक्स सीखी, लिखने का तरीका सीखा, उसके बाद आपने उसकी की प्रैक्टिस। इसी तरह यहाँ भी हम इसकी बेसिक्स सीखेंगे। देखें बड़ा रंगीन है आपके सामने, इस रंगीन को आपने अपनी लाइफ में भी इसी तरह रंगीन बनाना है।
ये सब्जेक्ट भी बिल्कुल रंगीन है और आपके लिए रिलैक्स करने का बाइस है। रिलैक्स आपने करना क्यों है, जबकि हम सब की फ़िलासफ़ी ये होनी चाहिए काम, काम और काम। क्यों? उसकी भी दो वजूहात हैं। एक, हमारे बाबा जी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये फरमाया था और उन इसके पीछे उनकी फ़िलासफ़ी थी। और दूसरी, हमने एक गोल अचीव करना है, हमने टारगेट एक अचीव करना है। कौन सा गोल है वो? वो है डॉक्टर बनने का, और बहुत जल्द बनने का, और इसी साल बनने का, ताकि हमारा साल भी ज़ाया ना हो और हम डॉक्टर भी बन जाएँ। तो काम सबसे ज़्यादा ज़रूरी होना चाहिए, लेकिन ये सब्जेक्ट आपको रिलैक्स करता है। रिलैक्स इसलिए करता है कि ये सब्जेक्ट रट्टा को तो बिल्कुल ख़त्म कर रहा है, साथ में इंट्रोड्यूस कर, क्या करवा रहा है? इंट्रोड्यूस करवा रहा है Game. हमने इसमें सिर्फ और सिर्फ Game खेलनी है, बल्कि गेम्स खेलनी है। क्यों? क्योंकि Game होती है एक तरह की और गेम्स होती हैं मुख्तलिफ़ तरह की। हमने खेलना ज़रूर है, लेकिन कभी हम एक Game खेलते खेलते थक जाएंगे या हम हम कहेंगे कि हमारा दूसरे Game खेलने का दिल हो रहा है, तो हम फिर दूसरी Game की तरफ मूव कर जाएंगे। इन दो गेम्स को मैं यहाँ पे अगर कैटेगराइज़ करूँ आपके सामने, मिसाल के तौर पे तो मैंने ये कैटेगराइज़ कर दी हैं ऑलरेडी, लेकिन इनको वर्ड्स देते हैं, इनको नाम देते हैं। LOGICAL REASONING है, इसको हम ले आते हैं यहाँ पर। इसको हम डिवाइड कर रहे हैं दो चीज़ों में, मेनली दो गेम्स हैं आपकी। Number one game V, number two game N V. बस इससे ज़्यादा कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पहली दफ़ा समझने के लिए तो हमें इधर पूरा लिखना पड़ेगा ना। और पहली दफ़ा के लिए वो बात है वर्बल और नॉन वर्बल। हम जितनी भी गेम्स खेलेंगी वो इन दो कैटेगरीज के अंडर आएंगी। जैसा कि वर्बल और नॉन वर्बल समझाने की ज़रूरत नहीं है मेरे बेटों को, क्योंकि ये मेरे फ्यूचर डॉक्टर्स सब कुछ जानते हैं। ये इतने क्लेवर ज़रूर हैं, इतने इंटेलिजेंट ज़रूर हैं कि वो ये वर्ड देखें वर्बल, ये वर्ड देखें नॉन वर्बल और समझ जाएं बात क्या होने जा रही है। वर्बल का मतलब वो चीज़ या वो Game जिसके अंदर वर्ब्स या वर्ड्स या सेंटेंसेस का इस्तेमाल होगा और उन सेंटेंसेस को इस्तेमाल करते हुए, उन वर्ब्स को, उन वर्ड्स को इस्तेमाल करते हुए हम अपनी Game को कंप्लीट करेंगे, मिशन अकॉम्प्लिश करेंगे। इसी तरह नॉन वर्बल, नॉन वर्बल भी सेम इसी तरह है। इसमें वर्ड्स नहीं होंगे, इसमें सेंटेंसेस नहीं होंगे, इसमें आपकी मुकम्मल स्टेटमेंट्स नहीं होंगी, लेकिन ये Game बहरहाल होगी। इस Game को हम अगले level one, level two, level three की तरफ लेकर चलेंगे। आज के लेक्चर के बाद जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम सिर्फ गेम्स खेलेंगे। मैं आपके साथ कोई इस तरह की जो बात पहले लेक्चर में की, अच्छा पहले लेक्चर में हमने जो बातें की और जो दूसरे लेक्चर में बात कर रहे हैं, ये बातें यहीं पे ख़त्म हो जाएंगी।
इसके बाद हमारे जितने भी लेक्चर्स आएंगे उसमें हम सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, गेम्स खेलेंगे। आपको रिलैक्स भी तो करना है ना, तो जो हमने गेम्स खेलनी है उसकी बेसिक्स हम यहाँ पे क्लियर कर देंगे। अब बेसिक्स क्लियर करना से एक बात मुझे याद आ गई कि लेक्चर वन में हमने क्या पढ़ा था, सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या थी? आप कहेंगे सबसे इम्पोर्टेंट बात थी कि इसमें हमारे टेन एम सी क्यूज़ हैं, जिनमें से टू इजी हैं, टू मीडियम लेवल के हैं, सॉरी सिक्स मीडियम लेवल के हैं और टू डिफ़िकल्ट लेवल के हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात नहीं है, हालांकि आपको ये पता होनी ज़रूरी है। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये नहीं है, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हमने ये जो गेम्स खेलनी है, इन गेम्स को खेलने के लिए हम तीन तरह की स्ट्रेटजी तीन तरह की स्ट्रेटजी लगाएंगे और अपनी तमाम गेम्स जो हैं उनको पाया तकमील पर तक पहुंचाते जाएंगे। उन तीन स्ट्रेटजीज़ को हमने इधर ही लिखा था। कहाँ पे लिखा था? इधर ही लिखा था, लेक्चर वन में लिखा था। इस स्ट्रेटजी में सबसे पहले मैंने आपसे एक बात की थी, रीड विद your, जी मेरा बेटा क्या कहा गया था? रीड विद your pencil. इसके पीछे लॉजिक क्या थी, जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। इसके पीछे लॉजिक क्या थी कि आपने जो भी Game आपके सामने फेंकी जाए, जो भी क्वेश्चन आपके सामने आए, आप जिस भी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने के लिए उसको पढ़ें, सबसे पहले उसको लिख लें, उसके अहम पॉइंट्स को नोट कर लें, या फिर लंबी स्टेटमेंट है उसके अंदर जो अहम वर्ड्स हैं उसको आप अंडरलाइन करेंगे। जैसे ही आप अंडरलाइन करेंगे आपको पता चल जाएगा कि कौन सा पार्ट मैंने गौर से देखना है। और इसी बात पे हमारी दूसरी स्ट्रेटेजी थी, गौर से देखने वाली कौन सा पार्ट। इसी में हमने कहा था फोकस ऑन, कहाँ फोकस करना था हमने? Focus on question part of question. जब हम मेरा बेटा पेंसिल से लिखेंगे या पेंसिल से अंडरलाइन कर देंगे पढ़ते हुए, तो हम ये अगला स्टेप भी ले चुके हैं। कौन सा? कि हमने क्वेश्चन, जो क्वेश्चन का एक्चुअल क्वेश्चन पार्ट है उसको अलहदा कर लिया है। इसी तरह जब हमने उसको अलहदा कर लिया होगा तो इससे अगली स्ट्रेटजी भी हमारे सामने बिल्कुल क्लियर हो जा हो चुकी होगी। वो स्ट्रेटजी क्या थी, किसी को याद हो? एस आई बोल दिया सबने, मुझे पता है, बहुत होशियार बेटे हैं मेरे, बेटियां भी। सिंप्लीफाई और उसके बाद मॉडिफाई। बस ये हमारा काम है जिससे हमने तमाम के तमाम सवालात हल करने हैं। Verbal, verbal, non verbal, non verbal, ये दो क्वेश्चन आपके सामने रखे गए हैं। अभी तक आप में से अगर किसी ने सॉल्व कर लिया तो वेल डन, आप बहुत जल्द इंशाल्लाह डॉक्टर बन जाएंगे। अगर किसी ने सॉल्व नहीं किया, घबराने की ज़रूरत नहीं है, हमने बेसिक्स पढ़ ली हैं, प्रैक्टिस करेंगे और NMDCAT की तैयारी सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस और बेसिक्स पे डिपेंड करती है, ख़ास तौर पे LOGICAL REASONING। और हमने रिलैक्स करना है। टेक लगा लें अपनी, जहाँ बैठे हैं टेक लगा लें, आराम से इजी होके बैठें। और अब हम मूव करते हैं वर्बल की तरफ। सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, वो कहता है रिलेशन बनाना है हमने इसमें, relation accident is to carefulness. कहता है एक्सीडेंट, हमने सबसे पहला क्या किया, रीड विद your pencil, क्या हमने उसको अंडरलाइन किया। जैसे ही हमने उसको अंडरलाइन किया तो हमें पता चल गया कि उसने दो चीज़ों को आपस में जोड़ा है, एक्सीडेंट को केयरफुलनेस के साथ जोड़ा है, हालांकि रिलेशन नहीं बनता, एक्सीडेंट को जोड़ना चाहिए केयरलेसनेस के साथ। तो अगर इसने एक्सीडेंट को केयरफुलनेस के साथ जोड़ा है तो हमें समझ जाना चाहिए कि ये रिवर्स या ये ऑपोजिट रिलेशन इसमें क्रिएट करना चाह रहा है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, accident is to carefulness as disease is to. अब डिजीज का रिलेशन उसने पूछा है कि कौन सा वर्ड इन चारों में से बन सकता है, तो हमने यहीं पे डिफाइन कर लिया। मेरा बेटा गौर से देखिएगा, सबसे पहले जब हमने किया कौन सा, read with your pencil, pencil से रीड करते ही हमें पता चल गया कि क्वेश्चन का असल क्वेश्चन पार्ट क्या है, वो हमें मालूम हो गया। इसी के साथ सिंप्लीफाई और मॉडिफाई करने की एक तो इसे ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन हमने जो इसे सिंप्लीफाई और मॉडिफाई किया है वो हमने इसकी रीजनिंग की है। इसकी रीजनिंग के साथ इसके अंदर लॉजिक इनपुट की है। वो लॉजिक हमने क्या इनपुट की है कि एक तो इसमें रिलेशन बनाया गया है और दूसरा रिलेशन भी रिवर्स है, ऑपोजिट है। अब ये दोनों चीज़ें देखें, ये और ये, ये हमने इनकॉर्पोरेट की, इनपुट की। अब हम ऑप्शंस पढ़ेंगे, हमें फ़ौरन इसका आंसर मिल जाएगा। मेरा बेटा option one, option A, option alpha, आप इसको कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन मेरा बेटा देखिएगा हमेशा, अगर आपने इसको अल्फा पढ़ा है तो अल्फा, बीटा, चार्ली, डेल्टा। अगर आपने ए पढ़ा है तो ए, बी, सी, डी। अगर ऑप्शन वन पढ़ा है तो वन, टू, थ्री, फोर। आपने इसको हमेशा लेके चलना है। इसकी भी वजह है, जो अगले आपका जो पहला टेस्ट है उसके अंदर ये वजह बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि ये मैं आपको अभी क्यों बता रहा हूँ, ऑप्शन पढ़ने का तरीका भी क्यों बता रहा हूँ। इसमें हमने सिर्फ और सिर्फ ऐसी चीज़ें देखनी हैं, इसमें सिर्फ और सिर्फ हमने ऐसी चीज़ें सीखनी हैं जो हमें ऐसा लगेगा कि हमारे सिलेबस में नहीं है और हमारे NMDCAT में भी नहीं है। क्यों? क्योंकि NMDCAT में आप Biology पढ़ते हैं, आप Physics पढ़ते हैं, आप English पढ़ते हैं, आप Chemistry पढ़ते हैं, उसमें एक सिलेबस होता है, उसमें एक मुश्किल चीज़ आपने पहले पढ़ी, उसको आसान किया, उसकी प्रैक्टिस की, उसको मज़ीद आसान किया। लेकिन यहाँ पे हम स्टार्ट ही आसान चीज़ से ले रहे हैं। तो आइए ऑप्शन पढ़ते हैं। सबसे पहले डॉक्टर, डिजीज़ और डॉक्टर, हमने कहा था कि कौन सा रिलेशन है, ऑपोजिट रिलेशन है। डिजीज़ और डॉक्टर का ऑपोजिट रिलेशन बनता है, थोड़ा सा बनता है, लेकिन कोई भी सवाल और उसका जवाब आपने तब तक टिक नहीं करना जब तक आप चारों ऑप्शंस नहीं पढ़ चुके होंगे। नेक्स्ट मूव करते हैं, केयरफुलनेस इधर था, यहाँ पे क्या लिखा गया है, केयरलेसनेस। ऑपोजिट का मतलब अगर यहाँ पे केयरफुलनेस है तो यहाँ पे केयरलेसनेस है। ये ऑप्शन भी हमारा ठीक हो सकता है, लेकिन नहीं, ये ठीक नहीं है। उसकी वजह उसकी वजह यह है कि हमने केयरफुलनेस और केयरलेसनेस का आपस में रिलेशन नहीं निकालना। हमसे जो बात पूछी गई है वो पूछी गई है कि इस डिजीज़ का रिलेशन निकालना है। अब इस डिजीज़ का रिलेशन कैसे निकालना है, वो रिलेशन की उसने मिसाल ऊपर दी है, इस मिसाल को समझना है और फिर इसके अंदर से इस वर्ड का रिलेशन निकालना है और ऑप्शन में से एक सेलेक्ट करना है। अब नेक्स्ट मूव करते हैं, पेशेंट। डिजीज़ और पेशेंट का तो बिल्कुल ही डायरेक्ट ऑप्शन बन गया, मेरे बेटे समझ चुके होंगे कि ये बिल्कुल भी गलत ऑप्शन है। सबसे एंड पे ऑप्शन आता है प्रिवेंशन। इसको हम तोल के देखते हैं। तोलना किस चीज़ पे है, तराजू पे। किस तराजू पे? कि ये इस रिलेशन पे पूरा उतरे। इस तराजू पे तोल के देखें, डिजीज़ और प्रिवेंशन आपस में 180 डिग्री के एंगल पे इख्तलाफ रखते हैं कि नहीं। अगर हमने प्रिवेंशन कर ली तो डिजीज़ होगी कि नहीं होगी? नहीं होगी। अगर हमें डिजीज़ हो गई है, इसका क्या मतलब है कि हमने प्रिवेंशन नहीं की। इसी तरह ये किस रिलेशन पे पूरा उतर रहा है मेरा बेटा? एक्सीडेंट और केयरफुलनेस। अगर आपने केयरफुलनेस का मुजाहरा किया है तो एक्सीडेंट नहीं होगा, और अगर आपका एक्सीडेंट हो गया है तो इसका मतलब है कि आपने केयरफुलनेस का मुजाहरा नहीं किया। तो हमारा सही जवाब क्या हुआ? प्रिवेंशन। दोबारा देखें, आपने इसको रीड विद your pencil, जैसे आपने रीड विद your pencil किया, आपने focus on question part of question की स्ट्रेटेजी भी अप्लाई कर दी साथ ही, उसके बाद आपने सिंप्लीफाई, मॉडिफाई, LOGICAL REASONING, इन चीज़ों को इनकॉर्पोरेट किया और आपको आपका आंसर मिल गया। ये था क्या वर्बल। वर्बल जो हमारी जितनी भी गेम्स हम आगे खेलेंगे, जो हमारी वर्बल रीजनिंग है, जो हमारी वर्बल LOGICAL REASONING है, वो इस तरह की होगी। इस पे मैंने टाइम भी आपको नज़र आ रहा होगा कि ज़्यादा लगाया है आपको समझाने के लिए, ताकि जितना टाइम हम बेसिक्स पे लगा देंगे उसके बाद उतनी ही तेज़ी से हम आगे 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 अपने टेस्ट भी सॉल्व करते जाएंगे।